नमस्कार दोस्तों मैं आपका दोस दरविन्ध सुमन ass math academy देबास है दोस्तों आज हम आपसे चर्चा करने वाले हैं लाव और हानी के part नमबर फिवत हैं दोस्तों मैं आपको लाव हाने के part number first, second and third and fourth और fourth और पहले बता चुका हूँ बहुत ही easy method से बताया है और अधि आपने मेरा part number first, second, third and fourth नहीं देखा तो प्लीज उसको देख लीजेगा, like किजेगा और subscribe जरूर इस चैनल को कर लीजेगा अधि आपने subscribe नहीं किया है तो प्ली दोस्तों में share कीजे तो दोस्तों देखते हम part number fifth का प्रिश्न क्रमांग पहला तो जो प्रिश्न क्रमांग पहला है इसमें हमारे लिए दिया गया है कि एक ब्यापारी एक ब्यापारी तुरुटी पूर्ट तराजू में शामग्री खरीदने में देखना question बोल क्या रहा है यह बोलता है कि एक ब्यापारी तुरुटी पूर्ट तराजू में शामग्री खरीदने में 20% की बेइमानी करता है यह एक आदमी जो सामान खरीद रहा है वह है 20% की बेइमानी कर रहा है ठीक तथा बेचते समय वह है 10% की बेइमानी कर रहा है मतलब उसकी तराजू में कही एक दुकानदार किसी भी चीज को खरीद रहा है तो खरीदेते टाइम 20% की बेहिमानी करता है और बेचते समय 10% की बेहिमानी करता है तब बताईए कि ब्यापारी के लाव का प्रतिशत क्या होगा अब आपको ब्यापारी के जो लाव का प्रतिशत बताना है तो उस प्रतिश लाव का पृतिसत निकालना हैं तो इसके लिए क्या आप रखेंगे फ़र्मूला x pilus y पिलस x y upon 100 यह फ़र्मूला आपका होगा दोश्तों एक्स की वेल्यू क्या होगी उसने जब खरीदा हुआ है य की वैल्यू क्या होगी जब उसने बेचा हुआ है तो आपको X की value इधर पर count कर देना जैसरे X की value आप यहां पर count करोगे X की value suppose that 20% रखोगे Y की value यहां पर 10% रखोगे समझ रहा है मेरी बात को और इधर पर Y की value आप 10% रखोगे X की value आप 20% रखोगे समझ रहा है हैermin 100 आपने क्यों लगाए हैं क्योंकि आपको इसका percentage निकालना है, ठीक, तो दोस्तों मैं बता दूँ आपको इसको, पहले question को solve किस तरीके से करना है, देखें, इसको हम solve करेंगे दोस्त, इसका solution है दिया हमें निकालना है, तो इसके solution के लिए करना पड़ेगा, formula, love का percent वराबर, x plus y plus x into y upon 100, ठीक है, x की value रख दीजे, आप x की value कितनी रखोगे, 20 plus y की value क्या रखोगे, 10 plus x की value क्या रखोगे, 20 into 10 divided by 100, add, समझ रहे हैं दोस्त, यह आपको निकालना है, इसको resolve कर दीजे, देखो 20, समझ ना, 20 और 10 को add कर दोगे, यह आपका इधर पर हो जाएगा, 30 plus, देखोगे, एक 0 से, 0 cancel, एक 0 से, एक 0 cancel, और 2 बंजा, 2, यहनि, आपको 30 और 2 add हो जाएगा, तो कितना मिल जाएगा, 30 percent, तो यहाँ आप देख लीजे, दोस्त, आपको जो लाब का प्रितिसद मिला, लाब का प्रितिसद क्या हो जाएगा आपका अंसर, लाब का पर्षेंट बराबर 32 percent, यहनि, उस ब्यापारी को, जिसने 20 percent, तुरूटी पर, 20 percent तुरूटी पर खरीदा था, और 10 percent की तुरूटी पर, यहनि, उसने बेमानी जो कर रहा है, तो उसको, दोस्तो, 32 percent का profit हो रहा है, ठीक है, तो दोस्तो, आपको कुछ नहीं करना है, बस एक सीधा-सीधा simple formula है, x plus y plus x into y divided by 100, इसमें आपको value put कर देनी है, तो आपको इसका answer मिल जाएगा, दोस्तो, येक और मैं example देख लेता हूं, तो जिससे आपको आज समझने में भी थोड़ी आसा नहीं हो, दोस्त, देखेगा, पृष्णि क्रमांग, शेकन, इसमें सर क्या है, question दिया गए, एक ब्यापारी या एक दुकांदार, एक दुकांदार, तुरूटी पूर्ट तराजू में सामगरी खरीदे समय, जब वो सामगरी खरीद रहा है, तो उस समय वो 5% की बेमानी करता है, तथा समगरी बेचते समय, वो 5% की फिर से तुरूटी कर रहा है, तो बेमानी करता है, तो उसका फिर हमें व्यावnon회 का लाप देखो जो लाप कमाएगा मनलब कम देगा तबी तो उसको लाप होगा तो इसलिए हमें उसका लापका परसेंट निकालना है तो लापका परसेंट के लिए मैं आपको formula ऐलेडिः बता चुका हूँ कि लाब का percent के लिए formula आपको क्या रखना है x plus y plus x into y divided by 100 इसमें आपको value put कर दीने हैं तो लाब का percent वरावर क्या होगा x की value भी 5 होगी y की value भी 5 होगी plus x की value भी 5 होगी into y की value भी 5 और 100 इसको solve कर दीजे solve करो तो कैसे करोगे लाब का percent वरावर 55 कितना होगा 10 plus 55 जा 25 divided by 100 ठीक है अब देखो लाब का percent कैसे निकालते हैं लाब का percent वरावर 10 plus 100 का इसमें divide करोगे तो कितना बनेगा 0.25 0.25 इसको इसमें add कर दोगे तो लाब का percent आपको क्या मिल जाएगा लाब का percent वरावर 10.25 percent यानि ब्यापारी को जो profit हुआ है वो 10.25 का profit हुआ यह आपको answer मिल गया समझ गया दोस्तो तो देखो आपने कुछ भी नहीं लगा है सिर्फ एक formula लगा है दोस्ता आपने लाब का percentage निकालने के लिए x plus y plus x into y upon 100 यह formula ही आपको लगाना है इस formula से आपको उसका percentage निकाल देना है तो दोस्तो मुझे आसा है कि आपको भी बेरा वीडियो जरूर समझ में आया होगा एक जम्पल के साथ तो नमस्कार दोस्तो और बता दू मैं आपको जाते जाते समय कि इस channel को अभी तक भी आपने subscribe नहीं किया तो please इसको subscribe जरूर कर लेना और अपने दोस्तों में इसको share भी करना और जिससे मेरे वीडियो के alert आपको मिलते रहेंगे मेरे नए नए वीडियो मैं आपके लिए अपडेट करता रहूँगा क्योंकि दोस्तों आज मैं मेहनत कर रहा हूँ तो शिर्फ आपके लिए कि आपकी मैं किसी भी तरह से मदद कर सकूँ क्योंकि मैं मदद आपकी किसी तरह किसी नहीं कर सकता लेकिन हो सकता है मेरे पास चोटी सी बजह है जिससे मैं आपकी मदद कर रहा हूँ तो प्लीज इसको सब्सक्राइब जरूर कर लीजे जब तक ही नमस्कार आपका दोस्त अरविन सुमन